अल्वेज वेलकम साथियो डिजिटल क्लास हमेशा आपके साथ साथियो जैसा कि आप जानते हैं ये फिलोड मेकनिक्स एंड मसीन्स की सिरीज चल रही है जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस बीडियों पढ़ने वाले वो सभी कंटेंट आप पीडियाप पीडियाप फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं जैसा कि अपनी स्ट्रेंट अप मैट्रियल स्रीज कंप्लीट हो चुकिए सारा कंटेंट आपको पीडियाप फॉर्मेट में एविले विले साथियो आपका टाइम सेव करने के लिए हमारी तरफ से आपको नोट्स बनाकर पीडियाप फॉर्मेट में दिये जा रहे हैं इससे पिछली विडियो में साथियो हमने जाना था किस परकार को ये वोडि सिंक कर जाती है रथा डूब जाती है क्या कंडिशन होती है उसकी साथियो किस परकार को ये वोडि फ्लोड में डूबती है और किस परकार फ्लोड क कहलाती हैं या neutrally point bodies कहलाती हैं इस परकार यह सारी condition हम पिछली वीडियो जो पढ़ चुके थे साथियों अब इस वीडियों हम जानने वाले measurement of pressure दाव मापन है साथियों balancing by liquid column drug system द्वारा संतुलन होगा और दूसरा तरीका होता है साथियों mechanical gauge द्वारा आप दाव मापन कर सकते हैं जो कि यांत्रिक दाव मापियों के द्वारा किया जा सकता है हम साथियों जो डिवाइस हैं उनसे measurement लेंगे साथ तो इस परकार कोई pipe है इस परकार ये पीछे की तरफ आप देख सकते हैं इस परकार कहीं pipe जा रहा है इस परकार तो इसमें कितना pressure है साथियों ये जानने के लिए हम इसमें कुछ डिवाइसों का इस्तमाल करकर पता लगाते हैं इस pipe में कितना pressure है साथियों इस परकार इस pipe में जो अपने monometer है उनको इस परकार जोड़ा जाएगा साथियो इस परकार कोई device लगाई जाएगी इस परकार कहीं भी आप लगाएगा तो उसमें साथियो fluid बढ़ जाता है उपर जितना pressure है साथियो किसी status पाकर वो balance हो जाता है अब ये जो unit होती है साथियो जितना अपन इसमें measurement लेते हैं वो हमें बताती है कि इसमें pipe में कितना pressure है साथियो इस series में अपन measurement of pressure साथियो balancing करेंगे by liquid column जो liquid उपर चड़ता है साथियो तो monometer इस्तेमाल करेंगे हम उनसे full detail है पढ़ेंगे सारे monometer किस परकार कोते हैं साथियो कितनी type होती है उनकी किस परकार उनका उपयोग किया जाता है अब इसमें आपन जान लेते हैं साथियो devices युकती कहते हैं जिसे आप उपकरन कह सकते हैं और pressure measurement इनमें आता है साथियो monometer इस परकार आप देख सकते हैं यह manometer है इसको आप हिंदी में कहेंगे नली दाब माफी monometers are the devices in which columns of a suitable liquid are used to measure pressure simple manometer पहली जिसकी आप बरकी करनों में ले सकते हैं simple manometer के आप होता है साथियो इसको कहां इस्तमाल करेंगे हैं used to measure the pressure difference between a point and local atmospheric pressure जैसा कि साथियो आप जानते हैं यह manometer है यह वो device हैं जो liquid column का इस्तमाल करते हो जैसा भी उसमें आप अपने हिसाब से heavy density वाला liquid डालेंगे या फिर lower density वाला liquid डालते हैं साथियो suitable liquid होते हैं जो manometer में इस्तमाल किया जाते है pressure measurement के लिए और simple manometer के होता साथियो जैसा बताया था आपको इस परकार आप difference निकालेंगे साथियो जो atmosphere है और इसमें कितना pressure difference होता है साथियो इस परकार simple manometer से हम आसानी से पता लगा सकते हैं और दूसरी type आती है साथियो manometer में differential manometer इसमें आप पता लगाएंगे साथियो दो pipe हैं इन pipe हों में कितना अंतर है साथियो यहां पर इस परकार कुछ manometer लगाए जाएगा इसमें जो fluid difference आएगा इस परकार साथियो यह fluid भरा हुआ है इस पाइपों से जोडने पर यह fluid उपर की तरफ चला जाएगा साथियो pressure इदर अधिक हुआ तो यदि इदर अधिक हुआ तो इदर इसका column है अफ हो जाता है साथियो इस परकार manometer का हम इस्तमाल करते हैं differential manometer जो कि यह सब बताता है इन दोनु पाइपों में किस में ज़्यादा प्रेशर है और कितना प्रेशर है तो यहाँ पर साथियो pressure कुछ होगा यहाँ पर pressure कुछ होगा और इधर यह pressure इस परकार यदि फिलोड निकल जाता है तो इस पर यह pressure कुछ और हो सकता है साथियो इसका measurement लेने के लिए हम इस परकार इसे जोड़ सकते हैं और पता लगा सकते हैं साथियो दो pipe के बीच में भी और एक pipe में भी यदि उसमें pressure change हो रहा है या फिर change आ रहा है pressure में तो कितना change आ रहा है साथियो यह सब steady करने वाले हैं जैसा कि साथियो अपने देखा था पहली type में था अपना pijometer इस परकार साथियो pijometer क्या होता है एक simple tube होती है glass की इस परकार आप देख सकते हैं इसको इस परकार आप बना सकते हैं तो यह simple tube होती है glass simple glass tube जैसा कि है diagram बना हुआ है साथियो इसको आप इस परकार जहां प्रेसर मापना चाहें वहाँ इसको इस परकार सेट किया जाता है साथियो इसे किसी भी परकार इसमें लिंक करकर उसका हम पता चलाते हैं साथियो इसमें जितना फ्लूट भरा हुआ है जितने प्रेसर पे साथियो इसको यहां पर आप लिंक कर देंगे इस परकार इसका रेंजमेंट करेंगे तो साथियो इसमें फ्लूट अब डायरेक्शन में आता है और किसी एक स्टेटस पर आकर बैलेंस हो जाता है साथियो उपर से प्रेसर लग रहा है और फ्लूट जो भरा हुआ है वह भी नीचे की अपना वेट देगा साथियो इस परकार इसमें जो प्रेसर हो बैलेंस हो जाता है साथियो इस परकार अब यह बैलेंस स्टेटस पर होता है साथियो वह हाइट माप लेते हैं और इस हाइट से हम पता लगाते हैं साथियो इसमें कितना प्रेसर है यह साथियो आप देख सकत साथ तो हम इस पिजो मीटर को मैं आधस्यक्जिकanter कर सकते हैं यदि इस में प्रेशर कम है साथ जो कि एट्मासफियर प्रेसर है उस से अधिक होगा तो फिजो मिटर में ऊपर लिकुड्ट चडएगा यदि कम है तो साथ यो इसको आप किसी leaked में इस परकार डुब सथाथ आप कह सकते हैं जो एट्मोस्पेरिक प्रेसर उससे कंप्रेसर इस पाइप में तो यहां पर फ्लूट अब डायरेक्शन जाएगा साथ यहां पर नेगटिव रीडिंग हो जाएंगी इसकी इस प्रकार साथ हूं हम पिजो मीटर से आसानी से टेंप्रेचर प्रेसर किस पॉइंट पर किसी पायप पर किसी सिस्टम में पता लगा सकते हैं जानते हैं आप यहां पर जैसा के umeg× h कोम रोग सकते हैं तो यहां पर जो प्रेसर है साथ हो वो किसके बरावर है जो यह रोजी है इसमें फिलूट भरा हुआ है इसकी आइट के बरावर इसका वेट नीचे एक तरफ लग रहा है और प्लस में साथ हो जो पी एटियम लोकल लग रहा है इन दोनों को इसमें एड कर देंगे यह अबवर डायरेक्श प्रेसर इंटेंसिटी होती है इसे आप लिख सकते है रोजी एच इस परकार लिख सकते हैं साथ हो यहां पर एच क्या है प्रेसर हैड होता है जो साथ हो इसको प्लस माइनस में लिख सकते हैं प्लस आता है तो आपवर डायरेक्शन में इसमें कॉलम में फ्लूट जाएगा जो कि pressure add के रूप में इस प्रकार आप इसे स्थेली कर सकते हैं पी डिवाइड वइ ओमेगा इसे आप इस प्रकार लिख सकते हैं साथ यूप पी एटी एम लोकल को इधर ले आएंगे ले तो ये साथ यो पी मानस पी एटी एम लोकल हो जाएगे जिकल टू रो एफ जी एक अब इसको साथ लेते हैं यह सारी डेटिएल में हम कवर कर चुके हैं पिसले वीडियो यदि आप नहीं देखियें और याद साथी यहीं से कंटीनु कर सकते हैं यह गेज प्रेसर इजकल टू हो जाता है फिर इस प्रकार और इसका प्रेसर हैड निकालना चाहें तो आप इसे इस प्रकार लिख सकते हैं पी जी डिवाइड़ वाइड़ रो जी एच इस प्रकार साथ हो हम इस पाइप में इस पॉइंट पर इसका मैजरमेंट ले सकते हैं इसमें कितना प्रेसर है साथ ही हो, सिंपल प्रिजोमीटर इस प्रकार इस्तिमाल किया जा सकता है साथ हो, इसकी कुछ लिमेटेशन हो सकती है, इसकी हाइट बहुत जादा नहीं रख सकते हैं, बहुत जादा प्रेसर हो, इस प्रकार साथ ही हो, इस प्रकार साथ यो इस वीडियो में हम जान चुके हैं फिजोमीटर क्या होता है प्रेसर मेजरमेंट की कौन कौन सी यूनिट होती है किस प्रकार इसका मेजरमेंट किया जा सकता है साथ यो और कौन कौन सी यूनिट है इस मैंसे हम ये पढ़ चुके हैं टेल में आगेने वाली वीडियो में सारे टापिक कवर करकर पढ़ेंगे साथ हूँ उम्मिद करते हैं वीडियो मं दिगई जान कर या आपको समझ माई होगी अभी भी आपका कोई कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट करकर पूँछ सकते हैं साथ हूँ आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी वीडियो का अंतक देखने के लिए चैनल सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद